हेलो रिवन दिस इस एलिक स्मित वेलकम टू नालिज दा अमबीशन सागत आपका नालिज दा अमबीशन के इस सेशन में हम कर रहे हैं हमाच्चो प्रदिश पुलिस कॉंसरेबल एंड एक चीक की सीरीज जिसका यह पार्ट 10 है तो अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देख लिए अगर आप किसी भी एकजाम की त्यारी करें किसी भी इससे इंपार्टेन आप जरूर देखे इस सेशन को क्योंकि सभी इंपार्टन कॉश्चन जो है आप पर डिसक्स किये जाएंगे तो शुरू करते हैं इस वीडियो का पीडियाफ आपको पर्टेप ग्रूप और प्लिग्राम चैनल से मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक दिया गया इसका आप वहां से जॉइन कर सकते हो शुरू करते हैं अपना पहला कौशन दिया गया है संयुक्त राश्टर संग के धोज पर किसका मानचित्र है आपको बताना है संयुक्त राश्ट संग के धोज पर आपके विश्व का पूरे वर्ल्ड का मैप अंकिता आपको पता होना चाहिए ऑप्शन नंबर वन इसका राइट अंसर है नेक्स्ट हम बात करते हैं कौशन नंबर टू की पूछा गया कि भारत का पहला कंप्यूटरी कृत दागर कहां स्थापित किया गय इसका राइटन से आपका ऑप्शन नंबर टू यानि नई दिली में भारत का पहला कंप्यूटरी कृत डागर जो है नई दिली में स्थापित किया गया था कोई याद रखना है नेक्स्ट आपका कौशन नंबर त्री पूछा गया कि भारत का पहला परदोशन रहित कंप्य अप कम्चिजा पहला परदूशन रहें यह लग था हाफ का मूंबई ुप्शा गया है कि एक मेगबाइट में रहें जो आपका कितने किलोबाइट के तुल्ले होता है एक मेगवाइट जो आपका कम्प्यूटर में गिना जाता है मेगवाइट आपको बताना है कि वो कितने किलोबाइट के तुल्ले होता है 220 किलोवाइट 1587 किलोवाइट 1024 बाइट या फिर 1024 किलोवाइट के तो किसके तुल्ले होता है यह इसका राइटन सा है आपका option number 4 यानी 1024 किलोवाइट के बराबर होता है आपका 1 megabyte आपको याद रखना है 1 megabyte is equal to 1024 किलोवाइट नेक्स्ट ट्रह आपका question no.5 पूछा गई है कि राष्ट्रय परियावर्न अभ्यांतरिकी संस्थान कहां परस्थेते चो आपका राष्ट्रय परियावर्न अभ्या 2 की संस्थान फो तो बजान से तो यह कहां परस्थेते है यह नागपुर में स्थित है इसका राइट नसर आप्शन नमबर वान है ने बात करते हैं कौशन नमबर सिक्स की पूछा गया है कि अंतराष्ट्रिय मानक के अनुसार कितने डैसिबल से अधिक की ध्वनी जो है परदोशक मानी जाती है आपको पताना है कितने डैसिबल से अधिक ध्वनी जो है आपकी परदोशक मानी जाती है अंतराष्ट्रिय मानक के अनुसार आपको यह याद रखना है नेक्स्ट आपका कौशन नमबर सैवन पूछा गया कि हिर्द्य की धड़कन को नियंतरित करने के यह निमन मैं से कौन सा खनिच आवर्शक है अब हिर्द है कि धड़कन को नियंतर करने के लिए सबसे मात्रपूर्ण खनिच है अप्शन नमबर त्री इसका राइट अंसर है नेक्स्ट आपका कौशन नमबर पूछा गया कि पैंसिलीन की खोज किस ने की है रोबर्थ ने लुई पास्चर ने लेस्टर ने या अलेक्जांडर फ् कि द्वारा ही आपकी पैंसिलीन की खोज की गई थी नेक्स्ट आपका कौशन नमबर 9 पूछा गया गया कि प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांदी तो आपको बताना है कौन सी पंच वर्ष योजना में ये नारा दिया गया था पांच भी पंच वर्ष ये योजना मे चटी में या साथवी पंच वर्ष ये योजना में तो इसका राइटन से आपका ऑप्शन नमबर 1 यानि पांच वी पंच वर्ष ये योजना में जो है गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था और उस समय आपके जो प्राइम मिनिस्ट थी वो श्रीमती इंद्रा गांदी थ इसका राइटन से आपका ऑप्शन नमबर 2 jani 1998 में निस सो अन्धानव में किसान क्रेडिट कार्ड योजना का शुभारम हो गया था भारत में जो है किसान क्रेडिट योजना का शुभारम थी यह नम्बर 11 सकेसे अधिक यह कहाती अब का कौमन Standard सबको पता होता है किस राज्य में जो है विधान सभी संख्य हแसं देख ना किस वर्ष हुई है फटना ऊचैनली किस ठापना कब हुई है copies 1980 में, 1985 में, 1992 में या 1916 में तो इसका राइट अंसर आपका option number 4 यानि 1916 में आपको याद रखना है पटना उचनियाली की स्थापना जो है स्वर्ष 1916 में हुई है option number 4 इसका राइट अंसर है next आपका question number 13 पूछा गया कि समविधान के किस अनुचेद में मंतरी परिशद की नियुकती का प्रावधान है समविधान के उस अनुचेद का आपको नाम बताना है जिसमें की मंतरी परिशद की नियुकती का प्रावधान है अनुचेद 75 में, अनुचेद 82 में, अनुचेद 124 में या अनुछेद 75 के तहट आपका जो मंत्री परश्यद की नियूकति है उसका प्रावधान किया गया है अनुछेद 75 के अंदर गया है आपको याद रखना है option number 1 इसका right answer है next आपका question number 40 पूचा गया कि उपर राष्टरपती के चुनाब संबन्दी विवाद में को नियमन मैंसे कौन देखता है यानि उपर राष्टरपती के चुनाब संबन्दी जो भी आपके विवाद होते हैं नियमन मैंसे उन्हें कौन देखता है संसत देखती है सर्वोच नियाले देखता है या उच नियाले देखता है या इनमे से कोई नहीं तो इसका right answer है आपका option number 2 यानि सर्वोच नियाले जो आपका उपर आश्टपती के चुनाब से संबंदी कोई भी अगर विबाद होता है तो देखा जाता है उसमें नियाले देखता है सर्वोच नियाले देखता है option number 2 इसका right answer है next आपका question number 15 पूछा गया कि निमन मैंसे कौन सा जोहललाल नहरू का समाधी स्थल है अब यहाँ पर आपको समाधी स्थलों के नाम बताएगे हैं आपको बताना है कि निमन मैंसे कौन सा है जो पंडित जोहललाल नहरू का समाधी स्थल है शक्ति स्थल, विजेगाट, शांतिवन या इन मैंसे कोई नहीं तो यहाँ पर हम बात करते हैं शक्ति स्थल की तो जो आपका शक्ति स्थल है वो किसका समाधी स्थल है शक्ति स्थल आपका प्राइम मिनिस्टर इंद्रा गांधी बुद्पूर्व धनमंत्री जो है इंद्रा गांधी का समाधी स्थल है शक्ति स्थल और विजे घाट की बात करें तो विजे घाट आपका लालबादुर शास्त्री जी का समाधी स्थल है और शांती बन शांती बन जो आपका पंडित जहालान नहरु जी का समाधी स्थाल है तो आपको इन थीनों को याद रखना है विज्ये घार आपका लालपादुर शास्त्री जी का और शांती बनहां अजबत आपको इन तेनों को याद रखना है इनके समाधी सर्द निके समाधी सस Hammard applies सरों निमिल्खित मैं से कि से जाना जाता है डॉक्टर राजिंदर परसाथ को दॉक्टर भगत सिंग को चितरंजन अब यहां पर राजिंदर परसाथ भगत शिञ उन दासजी की हम बात कर लेते हैं कि इनके उपनाम क्या है चितरंजन दास जी की बात करें तो इनका उपनाम है देश बंदू देश बंदू के नाम से जाना जाता है चितरंजन दास को और शहीदे आजम के नाम से जाना जाता है किसे भगत सिंग को और यहाँ पर बात करें डॉक्टर राजेंदर परसाद की तो रॉक्टर राजेंदर परसाद का उपनाम क्या है देश रतन देश रतन के नाम से डॉक्टर राजेंदर परसाद को जाना जाता है तो आपको इनके सभी उपनामे सभी के याद रखने है इसका राइट नसर है राजश्री जो है उपनामे पुर्शोत्तम दास टंडन का option number 4 इसका राइट नसर है next आपका question number 17 पूछा गया कि भवानी मंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है यह भवानी मंदर नामक पुस्तक है इसके लेखक निमलखित में से कौन है बरेंदर कुमार गोश, शायर इकबाल, रवेंदर नाथ टैगोर या इनमें से कोई नहीं तो इसका राइट नसर है आपका option number 1 यानि बरेंदर कुमार गोश है वो भवानी मंदर नामक पुस्तक के लेखक है आपको याद रखना है बरेंदर कुमार गोश के द्वारा लिखी गई थी भवानी परसाद नामक के पुस्तक आपको पुस्तक का नाम याद रखना है साथ ही में इनके राइटर का नाम भी याद रखना है ब्रेंदर क कोमार घोष के द्वारा भवाणी मंदर नामक ये पुस्तक लिह सब्सक्त करें इस वह घबलो अब आपको याद रखना ऐंल सो 2021 हुआ नकुछ कोज़ू नमबर 19 पूछा गया कि Congress का विभाजन गरम दल और नरम दल में कब हुआ था जब Congress का विभाजन हुआ था तो वो दो दलों में बट गई थी एक नरम दल था एक गरम दल था तो यह विभाजन उनके बीच में कब हुआ था आपको बताना है सब्सक्राइग को अपोरटन दल नमक है कि सब्सक्राइग रचना है तो इसका यृट नामक उप Tous संग रहा है किसकी रचना है सरोजनी नाइडू की रचना है तो ऑप्शन नमबर फॉर इसका राइटन से आपको याद रखना है नेक्स्ट हमारा हिमाचल प्रदीश से लेटर कुछ हम कॉस्टन से आप पर डिस्कस करेंगे पूछा गया कि आपको यहाँ पर डेट बताईए दोजा आठ और नौ में दोजा वित्यवर्ष दोजा आठ नौ में यह लांच की थी योजना तो आपको पताने वह योजना कौन सी है सहयोग सुरक्षा सहाराय समरीती तो ऑप्शन नमबर वान इसका राइट अंसर है यानि दोजा आठ नौ पुछा गया कि राधा अष्टमी मेला किस स्थान पर लगता है बनिखेत में गसोता में मनिमेश में यह चंबा में तो इसका राइट इंसर है option number 3 यानि मनिमेश में जब का राधा अश्टमी का मेला है यह लगता है मनिमेश नामक स्थान पर option number 3 इसका सही answer है पूछा गया कि सोलन जिले का सरवादिक लोगप्रिय लहारी मेला किस से संबंदित है अब यह लहारी मेला का आपको नाम याद रखना है साथ में डिस्टिक का नाम याद रखना है लहारी मेला कहां पर लोगप्रिय है सोलन डिस्टिक में लोगप्रिय है और यह मेला किस से सं मंदित है next रहा करते हैं कोशन नमबर 20 पूछा गया कि 1906 में मंदी के किस राजा ने दरवार हॉल बनाया था मंदी के किस राजा ने जो है दरवार हॉल बनाया था आपको यहाँ बताना है कि दरवार हॉल मंडी के किस राजा ने बनाया था आपको यहां पर डेट दी गई है 1906 में दरवार हॉल का निर्मान करवाया गया था तो आपको बताना है मंडी के किस राजा ने यह करवाया था भूप सेन ने भवानी सेन ने शाम सेन ने या जालिम सेन ने तो आपका इसका राइट अंसर है कौन सा है ? तो आपको बताने है अज़वर सेन, दवरा स्थाफित निम्न में से शहर कौन सा है ? चंबा है ? मंडी है ? कुलू है ये कांगड़ा है तो इसका राइडिन से आपका option number 2 यानि मंडी अजबर सेन दौरा स्थाफित 1526 में इस शहर कौन सा है मंडी है को याद रखना है मंडी शहर की स्थाफित 1526 इस भी में अजबर सेन के दौरा की गई थी सुकेथ की राजधानी सुदर्नगर की स्थाफना स्थारा सो में इस भी में किस ने की थी अब आपको यहाँ पर इंपोर्टिनों भी बताईगी गई घपको है कि जालें जालम सेंड के द्वारा तो इसका राइटनस आपका option नमब्र 3 यानी गरुण सेंड के द्वारा जो है सुकेत की राजधानी संदर नगर की स्थापना स्तारा सो बारा इसविय में की ती यहां से जितनी विजानकारी आप collect कर सकते हो आप करिए क्योंकि एक्जाम में किसी भी तरीक किसे कौशन पूछा जा सकता है आपको पता अंचे सुकेत की राजदानी संदरनकर की स्थापना कब के गई थी किसके द्वारा की गई ती गरुण सेन के द्वारा की गई थी अप्षिन नमबर त्री इसका राइट रंसराई नेक्स्ट आपका कॉशन नमबर फूर आज की वीडियो में हमार पास इतने ही कॉशन थे तो आई होप आपके लिए जानकारी इंपार्टेंट होगी बैनिफिश के लिए तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरू कीजेगा और चैनल को पहली बार आएं तो अपली चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजिए और नाटिकिशन बेल को आउन कर लिजिए ताकि आने वाले सभी रगलर अपडेट आप तक रगलर ली पहुं